उडिसा भूवनेश्वर BDA कॉलनी चंद्रशेखरपुर के शिर्डी साई मंदिर की एक छोटीशी पालखी पहिली बार शिर्डी के पावन धाम में श्री साई बाबा का आशीरवाद लेने शनिवार दिनांक 15-6-2024 के दिन आई थी शिर्डी साई मंदिर का निर्मान 5 जुलए 2011 को हुआ था इस मंदिर के पुजारी और साई मंदिर से जुड़े हुए साई भक्त की बहुत दिन से इच्छा थी कि शिर्डी में एक बार पालखी लेके जाएंगे और वह इच्छा साई भक्तों की पूरी हो गए इस पालखी यात्रा का आयोजन, मंदिर के पुजारी, विश्वरंजन दास दिन बंधू, घड़ई और सुदर्शन दास जी नाना इनके मार्क दर्शन पे हुआ था, यह इस मंदिर की पहिली पालखी यात्रा थी कि अच्चा सकता है, यह इस पालखी यात्रा की पालखी यात्रा थी करल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो हम वरिशा से आया है और हमरा सिरडी पावन भूमी में एक पालिकी है अच्छा से पालिन किया है और हम जो आया है वरिशा भूबनेश्च और पिडे कलनी साही मंदिर से आया है चंदर सगरप साही मंदिर से आया है और हम बलकि इधर शिरडी का पावन भूमी में हम आच्छा से पालिकी किया बहुँच आनंद लगता है और दुसरा बार भी बाबा का आश्रीपाद होगा तो हम दुसरा साल भी आएंगे और जो भी है हमरा जो आया है बक्त लोग वो भी आच्छा से हम लोग को बहुत सोहज़ किया है बहुत खुशी लग रहा है और जो पहले हमको सोहज़ करते हैं वो श्रीडी का हो राजुभाई है वो हमको बहुत हेल्प किया है और बहुत साहज़ किया है इसलिए हम बाबा को लेके मू मननत्ग समंद्राई, भोरेनस्वार विडीय कलुँने चंदर सगर पुरह भिवान अ प्रतिश्टलादा अ कृजडीय कलुँने चंदर सगर पुरह जो साही मंधिर अहला आठेमार्ण कर्यंदान कर्या. कर्या अचिंदान तेमा कर्यी कर्या भ॑ शेवाका शेमान बिभीन समय रे श्रीडधाम आशी बाबांका दर्चनकर निवां कुरुपर लगार चानी आजरे यह जो अपर्बा कार्जकरम जे जो पालिंकी जुबाहत्रा होची यहां मुपाईम अध्धा अगोटे अविस्पान अधिन जे मुँ आजरे भागा नहींच एबाबांकार मठा उपरे बाबांका पादुका एबाबांका यह समय पाई शुझाग मुँ जिवान रे आउ क्यवे भी आश परीवा नहीं मुँ से थिबाहिँ आमारा एजीरा ज़ो कार्जक्रमा तादरे जो माने संप्रक्त अचन्ति विश्वास भावरे एजो सिरडिरे राजुआग अचन्ति तांकर जो आशेक्रम पूर्ण थारे किछी भाईमान को नहीं आसंदा वर्षारी चेश्टा करुछो जे फून कार्चक्रम को आउधर मध्धा करीबू आउट के जदी आजी किछी कोईटी किछी असिविधावा तुर्ट्टी थीबू आमर जोवमाने आमसा तिरे आसिचंते समस्तां को दुख्यमा मगुछी जदी कोणसी जागर कोणसी दुखिता बा कोणसी घटला पाईमों दुखिता आउट को आसा करिवी पुर्णी आसंदा वर्षा ये कार्चक्रम मुल आहुरी व्यापला गवाहरे करा जिवा आवरी बहुत तंख्यार साई भक्तमान को समिल करी वडिशारू आमे पूनी सिरेडी आसिवू इवां पालिंग सागुषवा आत्रा करी। यथी कथा कोई रहाँची ओं साई सभावा समस्तां करा कमला मंगला करंदू शमस्तां करा करंदू, शमस्तां करा मुहरे हसा फुठू यथी कथा कोई रहाँची ओं साई रहाँची ओं साई रहाँची चाद्र सेखरपुरू बीडिये साई मंदिर तरपुरू आसितिलू एड़ा आमर प्रथम वर्ष पालिंगी जात्रा बाबांका कुरूपरू आजी आमें समस्तां इठी बीडिये साई मंदिर रहा कर्म करता मने एकाठी है इचु जोड़ा के आजी आमकु बहुत खुशी लागुची आउ एठी जो राज्जु भाई अच्छन्टी आजी आमें बाबांकारे ही पालिंगी जात्रा रे सामील है इपारीलू जोड़ा आजी समस्ते आमें निजुकु धन्यमने करूछु आउ उसे इराजु भाईंकु आमें कृतग्यादा ज्यांपना करूछु जहाँ पाई आजी आमें शीरीड धाम अरे पाददेई आजी आई पालिंगी जात्रा कू महां आडंबर अरे पाला न करी पारे छु जय साहिरा आमें उडिशार भुभनेश्वर रू विडिये कॉलेन में आमें आशियो छु आज एहा थिला आमड़ा प्रथमा पालियंक जात्तरा किन्दो आथिरे समस्त कर्म करता आमड़ा बिडिये कोलेनुर आमड़ा साही मंदिरोरो समस्त कर्म करता मानांकर सहह जो करे आज आमें एथी पहांची पारीचू आज एवड़े सुन्दर पोग्राम हैला सबगा संग शम करता समस्त कर सहजा गरे अजी आमा इठकी पहुंची पष्चु सुन्दरा कर्द सुन्दर कर्द्योक्रवपाही जिए अजी सहजा करी चन्दी आजी अंचलार समस्त जनसाद अना मने बाद्याम को कुंट साज असान पूठ आपको अजिए सदरकर्जक्रम आजी साइबाबंकर को सुन्दरकर्जक्रम है से लगल आजी ही को अजी हैति वार जाको बेंड वह बहुत बेंड वह बाव करूछी एव आमर कल्म करता हमने समस्ते हो और भब करूछंत जोई साहिराम की मदिरे एबाँट भड़ ले थिवारऑ अमरे टिकेत सबो यान्सल हेला भड़ए दिनलाव याजर आमरे शंबब हुई ज़ागर इफिवारश मेर से थिवारणु अधिक्श रव थिवारणु कौनिंबब === आधानमर मंटिर 3 मंदर आधान मंदुरिया पनते हूं का फनल नायन मततहिता मüst कि ओप अभाइंगल को हुआचों चांद समाहता मांभाइं रस कि मंदुर्ष पर कि आशी कि भाइया थ से खुतने बछार मंदिर लनीटीर शैयन मामेटर अरट मार्च कि आधानमर्म वस़ीत वोसा हट आए बना सरभव हो अपतह मैंवरम नगर ल्ओत शाखे छाग। आमनी आज़ करहा अधि स्रीट Cory अभला साइमांदीला जस्दर अहुत करूदील यतिbel summer बश्तन आइंग सत्रीट अधिर्षपा रे EMP अबोट term आपने हो गो जाकॉ सबस्दिक देड़िकांगा रभान। 2000 अगरों मजद 6 तर प्रफ़ियोन 500 वर्फ़ियोन को तर बटलों प्रफ़ियोन क कालम लिम के लिप है को तो जई में कहले दिसकी हो प्रुट चलों कालम में कालम दुनिया को देने वाला जिस घर पे जाके जोली फैलाता था वो घर कितना पावन होगा, पवित्र होगा श्री साही बाबा जब भिक्षा मांगा करते थे उनमें से कुछ घर ऐसे थे वहाँ बाबा अक्सर जाया करते थे वो घर किसके थे आज वो घर की स्थिती में है ये सभी अनसुनी कहानी यात्रा साईधाम की इस कार्यक्रम में बहुत जल्द आपके सामने लेके आ रहे है